Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में बात करने वाले हैं बीए प्रोग्राम जनरल इलेक्ट्रिक का कोर्स है फ्रेंड, ठीक है। हिंदी सिनेमा और उसका अध्ययन यूनिट वन है। तो इसमें पढ़ने वाले हैं हम कला के रूप में सिनेमा और उसकी सैद्धांतिक, उसमें हम पढ़ेंगे सिनेमा का सामान्य परिचय, कला के रूप में सिनेमा, सिनेमा का व्यवहारिक समीक्षा, सिनेमा मनोरंजन का माध्यम, सिनेमा कला उद्योग और व्यवसाय का अनूठा संगम। ये चार पांच यूनिट हम पढ़ने वाले हैं इसके अंदर में, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले प्रस्तावना देखते हैं, हिंदी सिनेमा किसे कहते हैं, जिसे बॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। हिंदी सिनेमा को आज के युग में बॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। हिंदी भाषा में फिल्म बनाने का उद्योग है, ठीक है। हिंदी सिनेमा भाषा में फिल्म, हिंदी भाषा में फिल्म बनाने का उद्योग है, जिसे बॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। और बॉलीवुड का नाम कहाँ से पड़ा है? हॉलीवुड के तर्क पर रखा गया फ्रेंड। जैसे वहाँ हॉलीवुड बोला जाता है, इसलिए यहाँ हिंदी सिनेमा को बॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। हिंदी हिंदी फिल्म उद्योग मुंबई शहर में बसा हुआ है। ये सपनों का शहर मुंबई बोला जाता है ना फ्रेंड। तो हिंदी फिल्म उद्योग कहाँ है? मुंबई में है, जिसे सपनों का शहर भी कहते हैं। इतिहास, थोड़ा हिस्ट्री में चलते हैं। तो बॉलीवुड की शुरुआत भारतीय सिनेमा की पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र थी, जिसे सबसे पहले लंदन में प्रदर्शित किया गया था, ठीक है फ्रेंड। बॉलीवुड की सबसे फुला जो पुरानी फिल्म है उन्नीस सौ तेरह में आई थी, राजा हरिश्चंद्र, ठीक है। ये फ्रेंड इसमें ये मूक फिल्में थी, यानी इसमें आवाज़ नहीं थी। फिर उन्नीस सौ इकतीस के बाद सवाक फिल्में आई, बोलती हुई फिल्म आई आलम आरा, ठीक है। उसके बारे में नीचे डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो हिंदी सिनेमा प्रभाव सबसे पहले प्रभावशाली व्यक्ति, जो हिंदी सिनेमा के प्रभावशाली व्यक्ति कौन थे? दादा साहब फाल्के ने 1913 से 1918 तक 23 फिल्में का निर्माण किया, ठीक है। 1913 से उन्नीस सौ अठारह तक तेईस फिल्मों का निर्माण किया और उसका संचालन किया, यानी निर्देशक थे, ठीक है, दादा साहब फाल्के। इनको हिंदी सिनेमा फिल्म के जनक भी कहा जाता है। पहली फिल्म राजा हरिश्चंद्र उन्नीस सौ तेरह उन्नीस सौ तेरह में भारत में बनी पहली फिल्म थी, जिसमें दादा साहब फाल्के ने को निर्देशित की थी, यानी डायरेक्टर थे दादा साहब फाल्के, ठीक है। इसलिए दादा साहब फाल्के को हिंदी सिनेमा के जनक को के रूप में जाना जाता है, ठीक है। हिंदी सिनेमा के जनक कौन है? दादा साहब फाल्के, ठीक है, याद रखना फ्रेंड। उस समय के फिल्मों को दिन में पूरा कर लिया जाता था, क्योंकि उस समय कृत्रिम रोशनी की उपलब्धता नहीं थी। हिस्ट्री में बात करें तो उस समय जब फिल्में बनाई जाती थी तो रोशनी, जो मानव निर्मित रोशनी है, उस समय उतने डेवलप नहीं थी, ठीक है। इसलिए जो शूटिंग वगैरह थी वो हिंदी आ, क्या नाम है, दिन में ही पूरी कर ली जाती थी। राजा हरिश्चंद्र फिल्म में आवाज़ नहीं थी, फिर भी ये फिल्म भारत में लोकप्रिय रही, ठीक है फ्रेंड। वर्ष 1913 से उन्नीस तक उन्नीस सौ तीस तक लगभग 200 फिल्में प्रतिवर्ष बनी रही।
उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ तीस, यानी उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ तीस हर साल दो सौ फिल्में प्रतिवर्ष बनती रही। बताइए फ्रेंड। अब सबसे पहली बोलती फिल्म क्या थी? आलम आरा। देखते हैं, बोलती फिल्म उन्नीस सौ इकतीस में बनाई गई फिल्म आलम आरा थी, जो भारतीय सिनेमा की पहली बोलती फिल्म थी। इसके निर्देशक थे अर्देशिर ईरानी, निर्माता थे अर्देशिर ईरानी, ठीक है। अभिनेता थे मास्टर विट्ठल। भाषा की कौन सी भाषा में बनाई गई थी? हिंदी और उर्दू। और रिलीज कब की थी, उसको रिलीज कब किया गया था? चौदह मार्च उन्नीस सौ इकतीस को। कौन सी फिल्म? बोलती। इसको बोलते हैं सवाक फिल्में। इस फिल्म बोलती फिल्म को क्या बोला जाता है फ्रेंड? सवाक फिल्में। पेपर में आ जाएगा तब समझ लेना आलम आरा की बात हो रही है, यानी सवाक फिल्में। सिनेमा का सामान्य परिचय अब देखते हैं। सिनेमा हमारी संस्कृति का हिस्सा है। हमारे जन जीवन को अगर कोई कला व्यापक स्तर पर प्रदर्शित करती है तो वो कौन सी है? सिनेमा है। ठीक है, हमारे जनजीवन, ठीक है, संस्कृति को कौन प्रदर्शित करता है? सिनेमा ही तो करती है। शुरुआत में सिनेमा व्यावसायिक और व्यावसायिक और व्यवसाय का व्यावसायिक फिल्में बनाता था। व्यवहार सॉरी व्यवहारिक, यहाँ गलती हो गई फ्रेंड। शुरुआत में व्यवहार व्यावसायिक और व्यवहारिक फिल्में बनाता था। भारतीय कला सिनेमा आमतौर पर कम बजट की होती है और अंतर्राष्ट्रीय फिल्में समारोह में दिखाई जाती है। ठीक है, सिनेमा में कई कलाएं प्रदर्शित करते हैं, जैसे नृत्य। आपको पता है सिनेमा में कौन कौन सी चीज़ें होती हैं? नृत्य, संगीत, अभिनय, चित्रकला आदि। सिनेमा आज के दौर का एक महत्वपूर्ण कला माध्यम है, कला दिखाने का माध्यम है। ठीक है, सिनेमा अगर आपको कोई कला है तो आप सिनेमा के माध्यम से सभी लोगों को प्रदर्शित कर सकते हैं। नब्बे के दशक में सिनेमा कई ग्रुप्स में बने थे। कुछ लोगों के लिए सिनेमा सिर्फ व्यवसाय था। ये फिल्में, ये लोग जिन्हें सिनेमा अपनी बुरी पुरानी पीढ़ी से विरासत में मिली। कुछ लोग थे जिनके दादा परदादा क्या थे, हीरो हीरोइन थे, एक्टर्स थे, तो उनको क्या है, ये फिल्में विरासत में मिल गई। और कुछ लोग हैं जो मेहनत से, परिश्रम से इसमें गए हैं। दूसरे वे लोग जिन्होंने अपनी संघर्ष से हिंदी सिनेमा अपनी में जगह बनाई है। उदाहरण के तौर पर कौन कौन से लोग हैं? राम गोपाल वर्मा, डेविड धवन, राजकुमार, करण जौहर आदि। ये सभी लोगों ने क्या किया है, संघर्ष के तौर पर हिंदी सिनेमा में कदम रखा है। तीसरे वे लोग हैं जिनके लिए सिनेमा एक आंदोलन है, वह सिनेमा को समाज को बदलना चाहते हैं। ठीक है, दो तीन दो तरह के लोग हैं फ्रेंड, जो एक तो उसमें काम करते हैं, दूसरा जो उन्हें पसंद करते हैं, तीसरे वो लोग जो उनकी सिनेमा, हिंदी सिनेमा को बदलना चाहते हैं। कला के रूप में सिनेमा का सैद्धांतिक समीक्षा देखते हैं। दूसरा पॉइंट, कला का संबंध सृजन से है। ठीक है, उत्पत्ति से। कला का संबंध उत्पत्ति से है। जब से मनुष्य का जन्म हुआ है तब से लेकर आज तक मनुष्य अपनी कला का परिचय दिया जाता है। ठीक है, जब से मनुष्य पैदा हुआ है तब से वो सृजनात्मक तरीके से अपना परिचय देता आ रहा है। ठीक है, चाहे वो जिस फील्ड में हो। सिनेमा में कई कलाएं शामिल हैं, जैसे नृत्य, गीत, संगीत, अभिनय, चित्रकला आदि कलाएं शामिल हैं। इसलिए कला आज जनता से संवाद करने में सफल हुआ है। ठीक है फ्रेंड, तीसरा पॉइंट देखते हैं, सिनेमा आज के दौर का एक महत्वपूर्ण कला माध्यम है। शुरुआत में सिनेमा को मनोरंजन के माध्यम से समझा गया है, परंतु कुछ समय बाद लोगों को एहसास हुआ कि सिनेमा ने हमारे समाज के बारे में उस में फैली कुरीतियों के बारे में, देश के बारे में आदि के आदि महत्वपूर्ण फिल्मों के माध्यम से हमें शिक्षा दी है। ठीक है फ्रेंड्स, हिंदी सिनेमा से हमने सीख भी लिया है। पहले क्या थे हम, हमारे पहले मनोरंजन माना जाता था कि हिंदी सिनेमा क्या है, मनोरंजन है। धीरे धीरे उसमें बदलाव हुआ, ठीक है, संस्कृति पे फिल्में फिल्में आने लगी, ठीक है, साहित्य पे फिल्में आने लगी, कथन कथनाओं पे सॉरी आने लगी आने लगी फिल्में, देश के देशभक्ति पे फिल्में आने लगी, ठीक है, आ, जो पहले फैली हुई कुरीतियाँ थी, ठीक है, उनके बारे में दिखाना जाए, जैसे छुआछूत और तुम्हारा ये क्या बोलते हैं, ठीक है, जो पति मर जाते थे तो बोलते थे आग में जल जाना है औरत का, ठीक है, देखो फ्रेंड याद नहीं आ रहा है, ठीक है, ये सारी चीज़ें थी। तो महत्वपूर्ण फिल्मों का माध्यम से शिक्षा दी जाती है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। सत्यजीत रे की फिल्में साइकिल चोर, राज कपूर, श्याम बैन श्याम बेनेगल आदि फिल्में ने यह साबित किया है कि फिल्में न केवल व्यवसाय मनोरंजन का माध्यम है, बल्कि सामाजिक समस्याओं को भी सही ढंग से व्यक्त कराती है। यानी जो साइकिल चोर आपने देखी होगी फिल्म, मैंने, ठीक है, उसमें राज कपूर ने क्या दिखाया है कि मनोरंजन क्या है, फिल्म एक मनोरंजन नहीं है, इसमें क्या है, समाज के समस्याओं के बारे में भी दिखाया गया है। फिल्म में समाज की समस्याओं के बारे में भी दिखाया गया है। देखते हैं तीसरा पॉइंट, सिनेमा का व्यावसायिक समीक्षा क्या है। सिनेमा एक ऐसी कला है जिसमें कई कलाएं शामिल होती हैं, अच्छी कहानियाँ, ठीक है। सिनेमा अगर वो कोई फिल्म बन रही है फ्रेंड, तो उसमें क्या है, अच्छी कला होनी चाहिए, ठीक है, अच्छी कहानी होगा, सक्षम पात्र होंगे, प्रभावशाली कलाकार और मनोरंजन, गीत संगीत और संपादन से अच्छी फिल्मों का निर्माण होता है। अच्छी फिल्मों में देखिए फ्रेंड चार पांच चीज़ें ज़रूरी है। तो एक तो अच्छी कहानी होनी चाहिए, दूसरा सक्षम पात्र होने चाहिए, प्रभावशाली कलाकार होने चाहिए और मनोरंजन, उसमें उस फिल्म में मनोरंजन होना चाहिए, एंटरटेनमेंट होना चाहिए, गीत संगीत और संपादक या निर्देशक, ठीक है, अच्छे तरीके से फिल्म का निर्माण करते हैं। सिनेमा अपनी तकनीकी कौशल के कारण ही आज लोकप्रिय साबित हुई है। सिनेमा तक तकनीकी चित्रकलाओं के कारण ही सैकड़ों लोग इस सिनेमा को जुड़ना चाहते हैं और इसमें काम करना चाहते हैं, ठीक है। जैसे जैसे ये सिनेमा बढ़ रहा है, बहुत लोगों की रुचि है फ्रेंड इसमें कार्य करने की, ठीक है। कोई कोई कला एक्टर बनना चाहता है, ठीक है, कोई गीतकार बनना चाहता है, कोई सिंगर बनना चाहता है, कोई, ठीक है, बैकग्राउंड म्यूजिक बन देना चाहता है। तो ये ऐसे ऐसे बहुत सारी कलाएं हैं जो लोग सिनेमा के माध्यम से दूसरों को दिखाना चाहते हैं। सिनेमा फिल्म कला का सामूहिक विद्या है, ठीक है, यानी फिल्म कला का सामूहिक स्थान है, जैसे संवाद, ठीक है, वहाँ से आप क्या कर फिल्म हिंदी सिनेमा से आप संवाद, लेखक, निर्देशक, संपादक, गीतकार, छायाकार, संगीतकार आदि लोगों को अपनी भूमिका होती है। सिनेमा में किस सभी लोगों का समूह होता है।
कोई भी एक फिल्म बनाने के लिए सभी लोगों का समूह जरूरी है हिंदी सिनेमा में, ठीक है। सामूहिक विद्या, सभी लोग शामिल होते हैं, जैसे संपादक, लेखक, निर्देशक, गीतकार, छायाकार, संगीतकार, डांसर, ठीक है, ये सब चीज़ें मिली होती हैं। अपनी अपनी उनकी अलग अलग कार्य होती है, अलग अलग उनकी भूमिका होती है। इसके बावजूद ये सभी कलाएं फिल्म निर्देशक की इच्छा के अनुकूल अपना अपना कार्य करती हैं, ठीक है। ये सारे तो कलाएं हैं, ये सब क्या है, कलाएं तो हैं, गीतकार, छायाकार, संगीतकार, ये सब क्या है, मानव की कलाएं तो हैं, लेकिन वो कार्य जो करवाता है वो कौन करवाता है, निर्देशक के अनुसार ही कार्य वो लोग करते हैं, अपने ढंग से नहीं कर सकती। निर्देशक जो बोलेगा उनको इस तरह का गीत, ठीक है, उस तरह से, उस तरीके से संगीत देना पड़ेगा। तो ये पहला यूनिट था फ्रेंड, आई होप आपको समझ में आया होगा। इसका सेकंड पार्ट मैं अभी जल्दी से बनाने वाला हूँ, ठीक है। कल तक आपको ये इसका तो सेकंड पार्ट भी मिल जाएगा, ठीक है। जानता हूँ वीडियो थोड़ी लेट है, लेकिन लेट है लेकिन सटीक बनाया है वीडियो, ठीक है फ्रेंड। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें फ्रेंड, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।